नमस्कार दोस्तों, मैं Dharmendra Verma online study with DK में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज हम बात करने वाले हैं दोस्तों हिंदी से संबंधित उपन्यास के 30 अति महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में। ये भाग दो है, मैं भाग एक पहले ही बना चुका हूं। यदि आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो उस वीडियो को देख लीजिएगा, उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, या पर यहाँ पर आई बटन पर भी वो आपको वीडियो मिल जाएगा। यदि आपने नहीं देखा है तो उस वीडियो को जरूर देखिएगा, ये सेकंड पार्ट है। वहाँ पर मैंने बताया था कि यदि आपको इसका सेकंड पार्ट चाहिए तो आप कमेंट्स बॉक्स में बता सकते हैं, तो आपके कमेंट्स आए, उस वजह से मैं इसका सेकंड पार्ट बना रहा हूँ। यदि इसका थर्ड पार्ट चाहिए तो भी आप कमेंट्स बॉक्स में बता सकते हैं, इसका तीसरा पार्ट भी मैं जल्द ही लेकर आ जाऊंगा। तो यहाँ पर दोस्तों तीस प्रश्न मिलने वाले हैं, कुछ प्रश्नों को मैं समझाऊंगा भी, तो ध्यान से सुनिएगा, अच्छे से सुनिएगा, क्योंकि यहाँ प्रश्न CTET, UPTET और अन्य टेट एग्जाम जो कि दो हज़ार उन्नीस में आने वाली है उन सभी के लिए महत्वपूर्ण है। तो कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताइएगा कि आज का वीडियो आपको कैसा लगा, और यदि आपका इसका थर्ड पार्ट चाहिए तो भी कमेंट्स बॉक्स में बता दीजिएगा। और यहाँ पर आप आपका आकलन भी कर सकते हैं, यदि इन तीस प्रश्न में से जो भी उपन्यास आपके सामने आ जाएंगे, यदि तीस उपन्यास भी आ जाएंगे तो आप उसमें से कितने हल कर सकते हैं। तो कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताइएगा कि आज का वीडियो आपको कैसा लगा और आज के वीडियो में आपको कितने नंबर आए। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का पहला प्रश्न है, इनमें से कौन सा उपन्यास पत्रात्मक प्रविधि में लिखा गया है? यहाँ पर आपको बताना है वो कौन सा उपन्यास है जो पत्रात्मक प्रविधि में लिखा गया है। निर्वासित, विसर्जन, प्रणय या फिर पश्चाताप। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर है निर्वासित। जो निर्वासित उपन्यास है ये पत्रात्मक प्रविधि में लिखा गया है, याद रखिएगा। और यहाँ पर अब बात आती है कि जो निर्वासित उपन्यास है ये प्रकाशित कब हुआ था, तो इसका प्रकाशन वर्ष है उन्नीस सौ उनतीस। देखिए इनका प्रकाशन वर्ष भी आप ध्यान में रखिएगा, क्योंकि यहाँ पर प्रकाशन वर्ष भी पूछ लिया जाता है। तो निर्वासित का प्रकाशन वर्ष कभी उन्नीस सौ उनतीस है। अब बात आती है कि इसके लेखक कौन है। जो निर्वासित है इसके लेखक है अनुपम लाल मंडल, याद रखिएगा अनुपम लाल मंडल द्वारा लिखा गया है निर्वासित, और ये उन्नीस सौ उनतीस में प्रकाशित हुआ था। तो इतना आपको याद में रखना है। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सा उपन्यास बेचैन शर्मा उग्र का नहीं है? यहाँ पर आपको बताना है वो कौन सा उपन्यास है जो बेचैन शर्मा उग्र का नहीं है। शराबी, रूपरेखा, जीजाजी या फिर फागुन के दिन। तो देखिए यहाँ पर जो रूपरेखा है, जो रूपरेखा उपन्यास है ये बेचैन शर्मा उग्र का नहीं है। अब बात आती है कि जब ये बेचैन शर्मा उग्र का नहीं है तो फिर किसका है। तो देखिए जो रूपरेखा है ये अनुपम लाल मंडल का उपन्यास है, उनके द्वारा लिखा गया है, याद रखिएगा। रूपरेखा बेचैन शर्मा उग्र का नहीं है, ये अनुपम लाल मंडल का उपन्यास है। तो इन बातों का आपको ध्यान में रखना है। और ये जो शराबी है ये ज़्यादा पूछते हैं शराबी के बारे में, तो इसके उपन्यासकार तो आपको आपने देख ही लिया बेचैन शर्मा उग्र है। अब बात आती है कि ये कब प्रकाशित हुआ था, तो ये हुआ था उन्नीस सौ तीस में। शराबी उपन्यास उन्नीस सौ तीस में प्रकाशित हुआ था, तो इनको भी आपको ध्यान में रखना है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं।
चंद हसीनों के खुतूत उपन्यास के रचनाकार, यहाँ पर आपको बताना है चंद हसीनों के खुतूत उपन्यास के रचनाकार कौन है? चतुरसेन शास्त्री है, प्रताप नारायण श्रीवास्तव है, बेचैन शर्मा उग्र है या फिर देव नारायण है। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर है चंद हसीनों के खुतूत उपन्यास के रचनाकार बेचैन शर्मा उग्र है। याद रखिएगा कौन है इसके रचनाकार? बेचैन शर्मा उग्र। और ये कब प्रकाशित हुआ था चंद्र हसीनों के खुतूत उपन्यास? तो ये हुआ था 1927 में। याद रखिएगा इनके प्रकाशन वर्ष भी आप ध्यान में रखिएगा, 1927 में प्रकाशित हुआ था। तो अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है, इनमें कौन सा उपन्यास ऋषभ चरण जैन का नहीं है? यहाँ पर आपको बताना है ये कौन सा उपन्यास है जो कि ऋषभ चरण जैन का नहीं है। वेश्यापुत्र, चंपाकली, मैखाना या फिर प्रेम लहरी। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा प्रेम लहरी। जो प्रेम लहरी उपन्यास है ये ऋषभ चरण जैन का नहीं है। बात आती है जब ये ऋषभ चरण जैन का नहीं है तो फिर किसका है? तो ये राधिका रमन प्रसाद सिंह का है। याद रखिएगा ये राधिका रमन प्रसाद सिंह का उपन्यास है, ऋषभ चरण जैन का नहीं है। बाकी वेश्यापुत्र, चंपाकली और मैखाना ये तीनों ही उपन्यास ऋषभ चरण जैन द्वारा लिखे गए हैं। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा चौथा वाला। तो अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है, प्रेम लहरी उपन्यास किसका है? थोड़ी देर पहले ही मैंने बताया दोस्तों, जो प्रेम लहरी उपन्यास है ये राधिका रमन प्रसाद सिंह का है। अभी इसके पहले वाले प्रश्न में ही मैंने इसका जिक्र किया था, तो यहाँ पर पहला वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। प्रेमचंद के किस उपन्यास में हरिजन समस्या का चित्रण किया गया है? देखिए आपको प्रेमचंद के जो उपन्यास है वो काफ़ी तो याद ही होंगे, जैसे गबन हुआ, गोदान, कर्मभूमि, रंगभूमि, ये तो आपको पता ही होगा कि ये इनके उपन्यास है। पर ये आपको यहाँ पर बताना है कि कौन सा उपन्यास है जिसमें हरिजन समस्या का चित्रण किया गया है, वो कौन सा उपन्यास है? गबन है, गोदान है, कर्मभूमि है या फिर रंगभूमि है। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर है प्रेमचंद के गोदान उपन्यास में हरिजन समस्या का चित्रण किया गया है। कौन से उपन्यास में? गोदान में, याद रखिएगा। अब बात करते हैं इनके सन की। देखिए गबन, गोदान, कर्मभूमि और रंगभूमि ये कब प्रकाशित हुए, इनके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। देखिए जो गबन है, सबसे पहले हम गबन की बात करते हैं। गबन हुआ था 1931 में, ठीक है, याद रखिएगा 1931 में गबन। गोदान की बात करें तो गोदान हुआ था 1965 में। कर्म कर्मभूमि की बात करें तो ये हुआ था 1933 में। और सबसे लास्ट में आता रंगभूमि। रंगभूमि हुआ था 1925 में प्रकाशित, याद रखिएगा। एक बार फिर मैं आपको बता देता हूँ, 1931 में गबन प्रकाशित हुआ था, 1965 में गोदान हुआ था, कर्मभूमि हुआ था 1933 में, और रंगभूमि जो इनका उपन्यास है ये 1925 में प्रकाशित हुआ था। तो इनको ध्यान में आपको रखना है। तो अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है, प्रसाद का अधूरा उपन्यास है, काफ़ी बार एग्जाम में पूछा जाता है। जयशंकर प्रसाद का अधूरा उपन्यास कौन सा है? कंकाल है, तितली है, इरावती है या फिर इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर है जो इरावती, इरावती जो उपन्यास है दोस्तों ये अधूरा उपन्यास है, याद रखिएगा। जयशंकर प्रसाद का अधूरा उपन्यास इरावती है, काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है, तो इन प्रश्नों को आपको ध्यान में रखना है। और बाकी बात करें कंकाल और तितली की, तो ये कब प्रकाशित हुए थे? तो कंकाल हुआ था दोस्तों उन्नीस सौ उनतीस में, जयशंकर प्रसाद द्वारा उन्नीस सौ उनतीस में प्रकाशित हुआ था और तितली हुआ था उन्नीस सौ चौंतीस में। तो इनको भी आपको ध्यान में रखना है। कंकाल उन्नीस सौ उनतीस में प्रकाशित हुआ था, तितली उन्नीस सौ चौंतीस में प्रकाशित हुआ था। उपन्यास इनको आपको ध्यान में रखना है। तो अगला प्रश्न है, कंकाल का प्रकाशन वर्ष क्या है? अभी मैंने बताया, क्या बताया कंकाल का मैंने प्रकाशन वर्ष? उन्नीस सौ बीस, उन्नीस सौ पैंतीस, उन्नीस सौ तीस या फिर उन्नीस सौ उनतीस। तो अभी मैंने आपको बताया था उन्नीस सौ उनतीस में प्रकाशित हुआ था कंकाल। और किसके द्वारा लिखा गया है? जयशंकर प्रसाद के द्वारा। इरावती कौन सी, कौन सा उपन्यास है? ये अधूरा उपन्यास है जयशंकर प्रसाद का। तितली कब प्रकाशित हुआ था? उपन्यास उन्नीस सौ चौंतीस में। तो इन बातों का भी आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। अगला प्रश्न, माँ उपन्यास के रचनाकार। यहाँ पर आपको बताना है जो माँ उपन्यास का उपन्यास है इसके रचनाकार कौन है? विश्वभर शर्मा कौशिक है, भगवती प्रसाद वाजपेयी है, प्रताप नारायण श्रीवास्तव है या फिर बेचैन शर्मा उग्र है। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर है जो माँ उपन्यास है इसके रचनाकार है विश्वभर शर्मा कौशिक। याद रखिएगा, माँ उपन्यास के रचनाकार कौन है? विश्वभर शर्मा कौशिक। अगला प्रश्न, इनमें से कौन सा उपन्यास जैनेन्द्र का नहीं है? यहाँ पर आपको बताना है। जैनेन्द्र के काफ़ी उपन्यास पूछे जाते हैं एग्जाम में, आपको बताना है इनमें से कौन सा उपन्यास है जो जैनेन्द्र का नहीं है। परख, सुनीता, प्रेमपथ या फिर त्यागपथ। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा प्रेमपथ। जो प्रेमपथ उपन्यास है ये जैनेन्द्र का नहीं है। अब बात आती है कि जब ये जैनेन्द्र का उपन्यास नहीं है तो किसका है? तो प्रेमपथ जो उपन्यास है ये भगवती प्रसाद वाजपेयी का है। याद रखिएगा, भगवती प्रसाद वाजपेयी द्वारा लिखा गया है प्रेमपथ। बाकी अब बात करते हैं इनके सन की। देखिए, परख कब प्रकाशित हुआ था जैनेन्द्र द्वारा? तो ये हुआ था परख उन्नीस सौ उनतीस में। याद रखिएगा, सन थोड़ा सा याद रख लीजिएगा। परख उन्नीस सौ उनतीस में प्रकाशित हुआ था। सुनीता की बात करें तो सुनीता हुआ था उन्नीस सौ पैंतीस में। त्यागपत्र की बात करें, त्यागपत्र हुआ था उन्नीस सौ सैंतीस में, ठीक है। तो इन बातों का भी आपको ध्यान में रखना है। सन भी थोड़ा सा याद कर लेना क्योंकि ज़्यादा सन पूछते नहीं, कभी कभार पूछ लेते हैं, पर आपको याद होना चाहिए, ठीक है। परख हुआ था उन्नीस सौ उनतीस में, सुनीता हुआ था उन्नीस सौ पैंतीस में और त्यागपत्र प्रकाशित हुआ था उन्नीस सौ सैंतीस में। चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है, चौगाने हस्ती नामक उर्दू उपन्यास को प्रेमचंद ने हिंदी में किस नाम से लिखा? यहाँ पर आपको बताना है। चौगाने हस्ती नामक एक उपन्यास है जो कि उर्दू में लिखा गया था। इस उपन्यास को प्रेमचंद ने हिंदी में किस नाम से लिखा? सेवा सदन, प्रेमाश्रम, गोदान या फिर रंगभूमि। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर है चौगाने हस्ती नामक उर्दू उपन्यास को प्रेमचंद ने हिंदी में रंगभूमि के नाम से लिखा। याद रखिएगा, किस नाम से लिखा? रंगभूमि के नाम से लिखा। और इसका प्रकाशन वर्ष कब हुआ था इसका मैंने पहले बता चुका हूँ, उन्नीस सौ पच्चीस में हुआ था, तो याद रखिएगा। अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है, किस उपन्यास में चतुरसेन शास्त्री ने विधवा आश्रमों की ओट में हृदय की प्यास बुझाने वालों की खबर ली है? गोली, आलमगिरी, सोना और खून या फिर रक्त की प्यास। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा गोली उपन्यास में चतुरसेन शास्त्री ने विधवा आश्रमों की ओट में हृदय की प्यास बुझाने वालों की खबर ली है। यहाँ पर पहला वाला विकल्प हमारा सही रहेगा।
सुनीता परख, सुखदा, त्यागपत्र और विवर्त उपन्यास के लेखक है। यहाँ पर आपको बताना है इन उपन्यास के लेखक कौन है। इलाचंद जोशी है, जैनेन्द्र है, भगवती चरण वर्मा है या फिर अज्ञेय है। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर है सुनीता परख, सुखदा, त्यागपत्र और विवर्त उपन्यास के लेखक जैनेन्द्र है। मैंने बताया था इनके बारे में काफ़ी प्रश्न पूछे जाते हैं। जैनेन्द्र इन उपन्यास के लेखक है। अब बात आती है कि ये इनका प्रकाशन वर्ष कभी कब प्रकाशित हुए थे। तो यहाँ पर मैं सुनीता और परख के बारे में पहले ही बता चुका हूँ, एक बार फिर बता देता हूँ। सुनीता 1935 में प्रकाशित हुई थी, परख 1929 में। सुखदा की बात करें तो सुखदा उन्नीस सौ बावन में प्रकाशित हुआ था। त्यागपत्र की बात करें त्यागपत्र उन्नीस सौ सैंतीस में प्रकाशित हुआ था। और विवर्त की बात करें तो विवर्त हुआ था उन्नीस सौ तिरपन में। याद रखिएगा ये उन्नीस सौ तिरपन में प्रकाशित हुआ था, तो इनको थोड़ा सा आप माइंडली याद रखिएगा। ये उन्नीस सौ बावन में हुआ था सुखदा, त्यागपत्र उन्नीस सौ सैंतीस में, विवर्त उन्नीस सौ तिरपन में। और सुनीता और परख के बारे में पहले ही बता चुका हूँ। तो यहाँ पर जो उपन्यास के लेखक है वो कौन है? जैनेन्द्र है। अगला प्रश्न है, इनमें से मनोविश्लेषणवादी उपन्यासकार का नाम बताइए कौन है? भगवती चरण वर्मा है, राहुल सांकृत्यायन है, जैनेन्द्र है या फिर निराला है। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा जैनेन्द्र। जैनेन्द्र मनोविश्लेषणवादी उपन्यासकार है। यहाँ पर तीसरा वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। अगला प्रश्न है, अप्सरा, अलका और निरुपमा उपन्यास के रचनाकार। यहाँ पर आपको बताना है अप्सरा, अलका और निरुपमा उपन्यास के रचनाकार कौन है? जयशंकर प्रसाद, पंत, महादेवी वर्मा या फिर निराला। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर है इन तीनों उपन्यास के रचनाकार निराला है। याद रखेगा निराला द्वारा अप्सरा, अलका और निरुपमा उपन्यास लिखे गए थे इनके द्वारा। और जो अप्सरा और अलका है इन दोनों का प्रकाशन वर्ष है उन्नीस सौ इकतीस। याद रखिएगा ये दोनों उन्नीस सौ इकतीस में प्रकाशित हुई थी, अलका अलका और अप्सरा। निरुपमा की बात करें तो ये उन्नीस सौ छत्तीस में प्रकाशित हुई थी। याद रखिएगा अप्सरा और अलका उन्नीस सौ इकतीस में और निरुपमा उन्नीस सौ छत्तीस में प्रकाशित हुई थी। और इन तीनों के रचनाकार कौन है? निराला है। अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है, इनमें से कौन सा उपन्यास वृंदावन लाल वर्मा का नहीं है? यहाँ पर आपको बताना है वो कौन सा उपन्यास है जो वृंदावन लाल वर्मा का नहीं है। प्रेमपथ, त्यागपत्र, कुंडली चक्र या फिर विराटा की पद्मिनी। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर है प्रेमपथ। जो प्रेमपथ उपन्यास है ये वृंदावन लाल वर्मा का नहीं है। मैं प्रेमपथ के बारे में पहले ही बता चुका हूँ, एक बार फिर सुन लीजिए। जो प्रेमपथ है इसके रचनाकार कौन है इस उपन्यास के? तो इसके रचनाकार है भगवती प्रसाद वाजपेयी। यहाँ पर त्यागपत्र, कुंडली चक्र और विराटा की पद्मिनी ये तीनों ही वृंदावन लाल वर्मा के उपन्यास है। अब बात आती है इन तीनों का प्रकाशन वर्ष कब कब हुआ था। देखिए त्यागपत्र का प्रकाशन वर्ष हुआ था उन्नीस सौ उनचालीस में, कुंडली चक्र का हुआ था उन्नीस सौ बत्तीस में, विराट की पद्मिनी का हुआ था उन्नीस सौ छत्तीस में। याद रखिएगा, एक बार फिर दोहरा देता हूँ। प्रेमपथ के बारे में मैंने आपको बता दिया, इसके उपन्यासकार कौन है? भगवती प्रसाद वाजपेयी है। त्यागपत्र का प्रकाशन वर्ष है उन्नीस सौ उनचालीस, कुंडली चक्र का प्रकाशन वर्ष है उन्नीस सौ बत्तीस और विराटा की पद्मिनी का प्रकाशन वर्ष है उन्नीस सौ छत्तीस। तो इन बातों का भी आपको ध्यान में रखना है। ठीक है, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, कुंडली चक्र उपन्यास किसका है? यहाँ पर आपको बताना है जो कुंडली चक्र उपन्यास है ये किसका है? भगवती प्रसाद वाजपेयी का है, वृंदावन लाल वर्मा का है, जैनेन्द्र का है या फिर हजारी प्रसाद द्विवेदी का है? अभी थोड़ी देर पहले ही मैंने बताया था ये किसका है, ये वृंदावन लाल वर्मा का उपन्यास है कुंडली चक्र। तो यहाँ पर हमारा राइट आंसर होगा सेकंड वाला। थोड़ी देर पहले मैंने कुंडली चक्र के बारे में बताया था, ये इसका प्रकाशन वर्ष कब है कुंडली चक्र का? 1932। एक बार फिर बता देता हूँ इसका प्रकाशन वर्ष कब हुआ था कुंडली चक्र का? 1932 में हुआ था। अनामदास का पौधा मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है अनामदास का पौधा के बारे में। ये उपन्यास है, इसके लेखक का नाम आपको बताना है कौन है? वृंदावन लाल वर्मा है, राहुल सांकृत्यायन है, हजारी प्रसाद द्विवेदी है या फिर निराला है। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर है जो अनामदास का पौधा उपन्यास है इसके लेखक हजारी प्रसाद द्विवेदी है। यहाँ पर तीसरा वाला विकल्प सही रहेगा। बाणभट्ट की आत्मकथा, चारुचंद्रलेख और पुनर्वा उपन्यास किस लेखक का है? इलाचंद जोशी का है, वृंदालाल वर्मा का है, निराला का है या फिर हजारी प्रसाद द्विवेदी का है? तो यहाँ पर अनामदास का पौधा, बाणभट्ट की आत-, आत्मकथा, चारुचंद्रलेख और पुनर्वा ये सभी हजारी प्रसाद द्विवेदी के उपन्यास है। किसके हैं ये? हजारी प्रसाद द्विवेदी के उपन्यास है, जिसमें अनामदास का पौधा आता है, बाणभट्ट की आत्मकथा, चारुचंद्रलेख और पुनर्वा ये सभी उपन्यास हजारी प्रसाद द्विवेदी के हैं। यहाँ पर फोर्थ वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। अगला प्रश्न है, शैतान की आंख, विस्मृति के गर्भ में और सोने की ढाल उपन्यासों के लेखक का नाम बताइए। आपको इन उपन्यासों के लेखक का नाम बताना है। राहुल सांकृत्यायन है, वृंदावन लाल वर्मा है, भगवती प्रसाद वाजपेयी है या फिर जैनेन्द्र है। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर है शैतान की आंख, विस्मृति के गर्भ में और सोने की ढाल उपन्यासों के लेखक राहुल सांकृत्यायन है। याद रखेगा कौन है इन उपन्यासों के लेखक? राहुल सांकृत्यायन। अगला प्रश्न है, इनमें से साम्यवादी दृष्टिकोण से उपन्यास लिखने वाले का नाम बताइए। यहाँ पर आपको साम्यवादी दृष्टिकोण से उपन्यास लिखने वाले का नाम बताना है। क्या है? चतुरसेन शास्त्री है, राहुल सांकृत्यायन है, वृंदावन लाल वर्मा है या फिर हजारी प्रसाद द्विवेदी है। तो यहाँ पर साम्यवादी दृष्टिकोण से उपन्यास लिखने वाले का नाम राहुल सांकृत्यायन है। याद रखिएगा राहुल सांकृत्यायन है। सेकंड वाला विकल्प सही रहेगा। अगला प्रश्न है, झांसी की रानी लक्ष्मीबाई उपन्यास किसका है? किसका है? भगवती प्रसाद वाजपेयी का है, जैनेन्द्र का है, वृंदावन लाल वर्मा का है या फिर प्रसाद का है। काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया प्रश्न है। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर है झांसी की रानी लक्ष्मीबाई, ये वृंदावन लाल वर्मा द्वारा लिखा गया एक उपन्यास है। और यहाँ पर बात आती है ये कब प्रकाशित हुआ था, देखिए यहाँ पर ध्यान से सुनिएगा, इसका प्रथम जो प्रकाशन हुआ था ये हुआ था 1946 में। प्रथम प्रकाशन की बात हो रही है, यदि पूछा जाए कि झांसी की रानी लक्ष्मीबाई का प्रथम प्रकाशन कब हुआ था तो 1946 में हुआ था। और इसका, इस उपन्यास का पुनर्प्रकाशन कब हुआ था तो इसका हुआ था 1991 में। याद रखिएगा, देखिए यहाँ पर प्रथम उप-, प्रथम प्रकाशन कब हुआ था 1946 में और पुनर्प्रकाशन कब हुआ था 1991 में झांसी की रानी लक्ष्मीबाई का। और इसके रचनाकार कौन है? वृंदावन लाल वर्मा। तो इन बातों का आपको ध्यान में रखना है जिन बातों को मैं आपको बता रहा हूँ। अपनी कॉपी में नोट डाउन करते चलिएगा, जब आप फ्री हो तब एक बार उनको अच्छे से पढ़ लीजिएगा ताकि आप उनको अच्छे से याद कर सकें। तो चलिए अगला प्रश्न है, मृगनयनी उपन्यास के रचयिता कौन है? प्रताप नारायण श्रीवास्तव है, इलाचंद जोशी है, चतुरसेन शास्त्री है या फिर वृंदावन लाल वर्मा है। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा मृगनयनी उपन्यास के रचयिता वृंदावन लाल वर्मा है। कौन है? वृंदावन लाल वर्मा। काफ़ी पॉपुलर उपन्यास है मृगनयनी, आपने सुना होगा। तो इस उपन्यास के रचयिता कौन है? वृंदावन लाल वर्मा है। इनमें से आंचलिक उपन्यासकार का नाम बताइए। आपको आंचलिक उपन्यासकार का नाम बताना है, कौन है? फणीश्वरनाथ रेणु है, अमृत राय है, भगवती प्रसाद वाजपेयी है या फिर जैनेन्द्र है। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा फणीश्वरनाथ रेणु। ये आंचलिक उपन्यासकार है। कौन? फणीश्वरनाथ रेणु। यहाँ पर पहला वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। तुलसीदास की जीवनी पर आधारित उपन्यास है। यहाँ पर आपको बताना है तुलसीदास की जीवनी पर आधारित उपन्यास कौन सा है? चित्रलेखा है, मानस का हंस है, सुखदा है या फिर प्रेम कथा है। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर है मानस का हंस। ये तुलसीदास की जीवनी पर आधारित उपन्यास है मानव का हंस। अब ये किसके द्वारा लिखा गया, इसके रचनाकार कौन है? तो इसके रचनाकार है अमृत लाल नागर। मोस्ट इंपोर्टेंट है, काफ़ी बार पूछा जाता है। मानस का हंस के उपन्यास जो है इसके रचनाकार कौन है? तो इसके रचनाकार है अमृतलाल नागर। और ये कब प्रकाशित हुआ था? तो ये 1972 में प्रकाशित हुआ था, जो कि तुलसीदास की जीवनी पर आधारित एक उपन्यास है मानव का हंस। ये 1972 में प्रकाशित हुआ था। और इसके उपन्यासकार कौन है, इसके रचनाकार कौन है? इसके रचनाकार है अमृतलाल नागर। सूरदास की जीवनी पर आधारित उपन्यास के लेखक है। थोड़ी देर पहले दोस्तों हमने चर्चा की थी इस प्रश्न के पहले, तुलसीदास जी की जीवनी पर आधारित उपन्यास कौन सा है? मानस का हंस है, जो कि अमृतलाल नागर द्वारा लिखा गया था 1972 में। अब आपको बताना है सूरदास की जीवनी पर आधारित उपन्यास के लेखक कौन है? वृंदावन लाल वर्मा है, भगवती चरण वर्मा है, अमृतलाल नागर है या फिर यशपाल है। तो यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा, या तो आपसे पूछा जाए तुलसीदास जी की जीवनी पर आधारित उपन्यास के लेखक कौन है या फिर सूरदास की जीवनी पर आधारित उपन्यास के लेखक कौन है, तो दोनों के लेखक है अमृतलाल नागर। यह आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। तुलसीदास जी के बारे में पूछा जाए या फिर सूरदास जी के बारे में पूछा जाए, दोनों के लेखक कौन है? अमृतलाल नागर है, पर इनके उपन्यास के नाम अलग अलग है। देखिए तुलसीदास जी की जीवनी पर आधारित उपन्यास का नाम है, नाम है मानस का हंस, जो कि 1972 में प्रकाशित हुआ था। और सूरदास की जीवनी पर आधारित उपन्यास का नाम है खंजन नयन। याद रखिएगा इनके उपन्यास का नाम क्या है, सूरदास जी के जीवन पर आधारित उपन्यास का नाम खंजन नयन, ये आपको ध्यान में रखना है। अगला प्रश्न है बोलगा से गंगा उपन्यास किसका है? यहाँ पर आपको बताना है बोलगा से गंगा एक उपन्यास है, इसके लेखक कौन है या फिर इसके रचनाकार कौन है? यज्ञदत्त है, कृष्णचंद्र शर्मा है, राहुल सांकृत्यायन है या फिर अनंत गोपाल सेवड़े है। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर है बोलगा से गंगा उपन्यास के लेखक राहुल सांकृत्यायन है। यहाँ पर तीसरा वाला विकल्प हमारा सही रहेगा। इनमें से आंचलिक उपन्यास कौन सा है? यहाँ पर आपको बताना है चार विकल्पों में से कि इनमें से आंचलिक उपन्यास कौन सा है। तो थोड़ी देर पहले दोस्तों मैंने आपको बताया था आंचलिक उपन्यासकार के बारे में कि आंचलिक उपन्यासकार फणीश्वर नाथ रेणु हैं। यहाँ पर आपको बताना है कि चार विकल्पों में से कौन सा आंचलिक उपन्यास है। नागफनी है, छोटी सी बात, छोटी सी बात है, खगरास है या फिर परती परिकथा है। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर है परती परिकथा ये आंचलिक उपन्यास है और इसके लेखक फणीश्वर नाथ रेणु हैं। तो यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, परती परिकथा आंचलिक उपन्यास है और इसके लेखक कौन है? इसके लेखक फणीश्वर नाथ रेणु हैं। तो अगले प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। अगला प्रश्न है, होरी प्रेमचंद के किस उपन्यास का पात्र है? जो होरी है ये प्रेमचंद के किस उपन्यास का पात्र है? गोदान, गबन, कर्मभूमि या फिर प्रेमाश्रम। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर है होरी प्रेमचंद के गोदान उपन्यास का पात्र है। याद रखिएगा, गोदान उपन्यास का पात्र है होरी। और ये कब प्रकाशित हुआ था इसके बारे में दो तीन बार बता चुका हूँ, एक बार और बता देता हूँ। ये 1935 में प्रकाशित हुआ था गोदान। ठीक है, लास्ट प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। लास्ट प्रश्न है ये तीसवा, सूरदास प्रेमचंद के किस उपन्यास का पात्र है? यहाँ पर आपको बताना है सूरदास प्रेमचंद के किस उपन्यास का पात्र है? कर्मभूमि, रंगभूमि, गोदान या फिर मंगलसूत्र। तो यहाँ पर हमारा सही आंसर है रंगभूमि। सूरदास प्रेमचंद के रंगभूमि उपन्यास का पात्र है। और ये कब प्रकाशित हुआ था इसके बारे में बता चुका हूँ, एक बार फिर बता देता हूँ। ये 1925 में प्रकाशित हुई थी रंगभूमि और सूरदास प्रेमचंद के रंगभूमि उपन्यास का पात्र है, याद रखिएगा। तो यहाँ पर जो हमारे 30 प्रश्न थे वो यहीं पर समाप्त होते हैं। यदि आपको इसका थर्ड पार्ट चाहिए तो कमेंट्स बॉक्स में बताइएगा, इसका थर्ड पार्ट भी मैं जल्द ही लेकर आ जाऊंगा। आज का वीडियो दोस्तों आपको कैसा लगा प्लीज़ हमारे कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताइएगा। और आज के 30 प्रश्नों में आपको कितने नंबर आए यहाँ भी कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएगा। और यदि वीडियो अच्छा लगे तो अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कर, कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और अभी तक हमारे चैनल को आपने subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ subscribe कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन को दबाइएगा जिससे कि आपको लेटेस्ट वीडियो मिलती रहे। जल्द ही दोस्तों एक नए वीडियो के साथ मिलते हैं, जब तक के लिए धन्यवाद।